जैसा कि आप देख रहे हैं, पावर सप्लाई रवाई में हम चेक कर रहे हैं, तो हमें 387 मिल रहा है, रवी में 386 मिल रहा है, जैसा कि आप देख रहे हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें अंडर वोल्टेज और वोल्टेज और वोल्टेज दोनों के लिए रेंच सेटिंग किया हो गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं, यह सेटिंग है, इसमें 370, 380 के सम्टिंग है, जैसा कि आप पावर सप्लाई चेक किया, 386 चल रहा है, तो हमें इसे चेक करने के लिए प्रॉपर काम कर रहा है, कि नहीं चेक करने के लिए, हम क्या करेंगे, इस अंडर वोल्टेज की सेटिंग को 380 के ऊपर, 380 के ऊपर ले जाएंगे, 390 के सम्टिंग, तो हमें इसमें सिगनल मिलना चाहिए, अंडर वोल्टेज में सिगनल आना चाहिए, इसका मतलब अगर सिगनल आ जाता है, तो इसका मतलब यह रिले प्रॉपर काम कर रहा है ऐसे ही ओबर वोल्टेज की सेटिंग है ओबर वोल्टेज की सेटिंग के लिए भी हम तो इसे भी हम 440 से अंडर 386 के अंडर राउंड लेके आएंगे तो यह भी ओबर वोल्टेज का अलरम देना चाहिए तो इसका मतलब यह रेले काम कर रहा है प्रॉपल तो चलिए हम इसे उड़ा सा रेंज इसकी बढ़ा के देख सकते हैं यह काम कर रहा है कि नहीं कभी-कभी यह सिग्णल कभी-कभी यह मौल फंट्शनिंग करता है रेले ऐसा भी प्रॉब्लम आता है कि तो इसमें एक रेट सिगनल आ जाता है और जो की रिसेट ही नहीं होता कभी तो उसको चेक करने के लिए हम क्या करते हैं कि ये जो दो वायर दिख रहे हैं आपको 7 और 8 में लगे हैं इन दोनों को बाइपास कर देते हैं तो अगर अलारम रिसेट हो जाता है तो इसका मतलब छिलर के डिस्प्ले से अलारम रिसेट हो जाएगा इन दोनों को बाइपास करने से क्योंकि कंट्रोलर से कमाइड इसमें आता है अगर जिलर के डिस्प्ले से अलारम हट गया इसका मतलब ये रिले में प्रॉब्लम है पर यहां से रेड सिगनल नहीं हटता है तो फिर रिले को रिप्लेस करके हम इसे चेक कर सकते हैं और कभी-कभी फेज अन्बैलेंस का अलारम जब आता है, तो हम क्या करते हैं, इसको छेक करने के लिए कि फेज अन्बैलेंस में प्रोब्लम है कि क्या है, तो यहां से हम पावर सप्लाई को आफ करेंगे सबसे पहले, यह ध्यान रखेंगे सबसे पहले कि पावर सप्लाई चाहिए, क्योंकि यहाँ पर 3-phase supply आता है, इससे कुछ accident हो सकता है, इसलिए सबसे पहले power supply को off करेंगे, और फिर यहाँ पर कोई भी एक phase को interchange करेंगे, या R-by को या R-by को, इंटर्चेंज करेंगे, इंटर्चेंज करने से अगर ये unbalance, U-B, R-P का alarm reset हो जाता है, इसका मतलग phase unbalance हा रहा है, तो हम client को बोल सकते हैं, कि आप अपने तरफ से power supply को ठीक करिए, और उसके बादी compressor को command देंगे, तो चलिए हम इसका setting चेक कर लेते हैं, कि ये प्रॉपर काम कर रहा है कि नहीं, अगर हम इसे range में ले आएंगे, इतना power supply हमें मिल रहा था, 387, 390 के बीच में, इसे ले के आएंगे 390, ये दिख रहा है, आपको 390 के सम्तिंग ले आएंगे, तो इसमें alarm आना चाहिए, SPPR का, SPPR का और यहाँ पे alarm आना चाहिए, red signal का, चिलर के डिस्पले में आएगा, SPPR का alarm लिखके, तो चलिए हम इसे setting को 390 के सम्तिंग ले आते हैं, यह देखिए, य दोनों ही सर्किट को, अभी आप देख सकते हैं, दोनों ही सर्किट ट्रिप हो गया, इसमें लिख के आगया है, SPPR alarm, इसमें दोनों ही सर्किट ट्रिप हो चुका है, दोनों ही सर्किट ट्रिप हो चुका है, और यह alarm भी आटोमेटिक रिशिट हो गया, क्यूंकि पावर सप् इसका मसीब आफ हो गया तो power supply इसका 400 के उपर हो गया होगा 400 के उपर power supply ये देखिए 415 voltage आ रहा है इसमें इसलिए automatic reset हो गया चलिए हम आपको ये दिखाते हैं कि over voltage कैसे setting पे काम करता है अभी 440 पे setting है और 415 voltage है तो हम इसे 415 के under लेके आएंगे तो आप देख सकते हैं, कि मैं 400 के अराउंड लेके आया इसका, रेंज, तो आप देख सकते हैं, कि 400 के रेंज पे ले आया, तो ये अलारम ओवर वोल्टेज का सिगनल देने लगा, क्योंकि हमने यहाँ पे बैरियेसन दिया, 415 वोल्टेज मिल रहा है, और यहाँ पे हमने सेट हो गया, आइटोमेटिक रिसेट हो गया, 440 पे सेट करते सही, अलारम रिसेट हो गया, इसे हम वापस से 380 पे सेट कर देंगे,